काहे नाही बुझही तू हमर फिलावा रे, अरे देई देलियौ छौड़ा तोरा अपन दिलावा रे, अरे चलो ही बुलेटवा से जबरदस्त लागो ही, आ लालका टी शर्टबा में मस्त लागो ही। टिकवा लई हटे कारी से सैया नथुनिया बेला बाजार से, अ गया जिला से ले अइह सैया सड़िया ब्लू कलर के। जिये सन से वो करे परखंड हकै रे छोड़ा, जिये सन से वो करे परखंड हकै रे छोड़ा, अला भरावा है डई बरावा है घमंड हकै रे छोड़ा।
हाँ।
रात भर जागते तीन या दो या तीन बजे सुबह को मतलब सोना पड़ता है, क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है।
सोनम के पीछे किसका हाथ है?
मम्मा का।
मम्मी का।
संडे सवर मंदिरिया में तोर सदिया होतौ रे, अब बोध गया मंदिरावा में तोर सदिया होतौ रे, आ ओने बरतिया अइतौ एने हमर रथिया जइतौ रे।
हम्म।
फोर्टीन।
चौदह साल उम्र हुआ है आपका।
बचपन से था कि हम सिर्फ डांस ही करेंगे, बट भगवान को कुछ और ही मंजूर था। ले के सिगरेटवा दिलवा जारो ही ओ छौड़ा, आ तकियावा लेके कोरावा लोरावा ढारो ही ओ छौड़ा।
कहाँ के रहने वाले हैं सोनम, सबसे पहला सवाल।
गया जिला।
नमस्कार, प्रणाम, मैं Amit Chaurasiya और आप देख रहे हैं Nalanda dastak. अभी हमारी मौजूदगी है गया के फतेहपुर के मुस्कान म्यूजिक स्टूडियो में और हमारे बगल में जो बैठी हुई है वो किसी परिचय के मोहताज नहीं, इनका नाम है सोनम यादव और ये मगही गाना गा कर के सोशल मीडिया पे Viral रहती हैं और इनका एक एक गाना मतलब कि मिलियंस ऑफ व्यूज को पार करता है। हम इनसे इतनी छोटी उम्र में सफल कैसे हो गई, इसके पीछे का हाथ किनका है, इस सभी विषयों पर चर्चा करेंगे और आपको रूबरू करवाएंगे कि आखिरकार सोनम यादव है कौन। सबसे पहले तो स्वागत है सोनम आपको हमारे चैनल पे।
Thank you. और जितने भी दर्शक देख रहे हैं सबको मेरा प्रणाम।
कहाँ के रहने वाले हैं सोनम, सबसे पहला सवाल।
गया जिला।
गया जिला कहाँ?
अ, फतेहपुर जानते ही होंगे।
अच्छा, खास फतेहपुर के ही आप रहने वाले हैं ना?
हाँ, समझ लीजिए फतेहपुर के ही हैं।
तो समझ लीजिए कि फतेहपुर से। कब से आप गायकी लाइन में हैं?
अ, दो हज़ार तेईस से।
अच्छा, 2000 ते-, मतलब कि एक, एक साल भी अभी नहीं हुआ गायकी लाइन में आए हुए और Viral हो गई इक्कीस साल में।
हाँ, अब ये सब जितने भी सपोर्टर है, जितने भी दर्शक है, सबका प्यार है। तो
अच्छा, जो सपोर्टर है, दर्शक है, उनका प्यार है आपको। मतलब कि गाना, गाना सबसे पहला गाना कौन सा वाय-, Viral हुआ था सोनम?
हम्म कि अरे ले के सिगरेटवा दिलवा जारो हियो छौड़ा, आ तकियावा लेके कोरावा लोरावा ढारो हियो छौड़ा। यही था।
एक इसका गायक लेखक कौन था? ये तो गाना आप गाई हैं।
बस ऐसे ही बैठ के हम लोग खुद से कंपोज किए थे, मतलब स्टूडियो में बैठे थे, जो हमारे डायरेक्टर मुकेश भैया हैं वो थे, और मतलब ऐसे ही दो चार आदमी थे तो बैठ कर ऐसे ही खुद से कंपोज किए थे।
हम्म। लेखक के बारे में हम पूछ रहे हैं।
हाँ तो कोई लिखा विखा नहीं है।
अच्छा, मतलब कि सब मिल करके लिखे हैं ना, कोई पर्टिकुलर राइटर नहीं है इसका।
हाँ हम्म। हाँ नहीं है कोई।
अच्छा सोनम एक बात बताइए कि छोटी सी उम्र में मम्मी पापा का चाहत होता है कि हमारी बेटी पढ़े, हमारा बेटा पढ़े, आप गायक बन गए इतनी छोटी उम्र में।
हाँ तो बत, मतलब मेरा बचपन से यही सपना था कि हम कोई सिंगर या पहले तो मेरा बचपन से था कि हम सिर्फ डांस ही करेंगे, बट भगवान को कुछ और ही मंजूर था, मतलब सिंगिंग लाइन में फिर आ गए।
अच्छा, मम्मी पापा को क्या मंजूर था, मम्मी पापा क्या बनाना चाहते थे आपको?
बस मम्मी बोली कि तुम्हारा जिसमें खुशी हो कुछ भी तो अ, बो, बोले कि कुछ नहीं, बस हमको डांस क्लास करवा दो। तो अ, मतलब उतना भी हम लोग का ये नहीं था कि हम डांस क्लास कर सके, फिर भी मतलब स्कूल में पढ़ाई वगैरह करते थे तो प्रोग्राम में तो यही सब छब्बीस जनवरी पंद्रह अगस्त ये सब होता था ना, तो मतलब यही सब में भाग लेते थे। तो फर्स्ट में मतलब सबसे फर्स्ट में हम ही आते थे।
हम्म।
तो हम लोग का जो टीचर है वो बोले कि तो, अ, हम लोग का जो मुकेश भैया डायरेक्टर उनसे बात किए, बोले कि ये कुछ कर सकती है भाई, इस पे ध्यान दीजिए थोड़ा।
हम्म।
तो वही शुरू शुरू में आए तो अ, दो दो गाना गाए तो कुछ नहीं हुआ, तीसरा चौथा गाना में ही मेरा गाना हिट कर गया।
अच्छा। अच्छा, मम्मी पापा क्या करते हैं आपके?
मम्मी हाउस वाइफ है, मेरे पापा नहीं है।
अच्छा सॉरी, पापा नहीं है। हाँ, आप भाई बहन कितने हैं?
और सिर्फ चार बहन है।
सिर्फ चार बहनें हैं आप। अच्छा, स्टूडियो सबसे पहले यहीं से गाना गाया या फिर कोई और स्टूडियो जो आपको Viral करवाया है?
नहीं, अ, स्टार्ट भी यहीं से किए हैं और अभी तक यहीं पे है।
स्टार्ट मुस्कान म्यूजिक से ही हुआ है ना?
हाँ।
सबसे ज़्यादा सपोर्ट कौन करता है सोनम आपको?
सबसे ज़्यादा सपोर्ट तो पहले सपोर्ट तो कुछ कहे या नहीं, मम्मी का सपोर्ट जब तक नहीं रहेगा तब तक कुछ नहीं होगा।
हम्म।
पहले मम्मी का सपोर्ट है, उसके बाद पूरा फैमिली, उसके बाद जितना सपोर्ट है जो हमारे मुकेश भैया है डायरेक्टर, वो उम, जितना मतलब बोले उतना ही कम है, बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं।
अच्छा, मतलब कि सोनम यादव के पीछे अगर कोई ढाल बन करके खड़ा है तो वो मुकेश जी हैं।
जी।
मुकेश जी के बारे में क्या कहना चाहेंगे फिर?
क्या बोलेंगे, बस यही भगवान का शुक्रिया अदा करते हैं कि वो उनसे हमको मिलाए हैं बस।
मुकेश जी से कौन मिलवाया था आपको सबसे पहले?
हमारे टीचर थे अनुज सर, हम लोग का मतलब क्लास में जब सिक्स या सेवन क्लास में पढ़ते थे तो वही हम मतलब हम लोग से मिलवाए थे।
अच्छा, आ, आपके परिवार का जीविका कैसे चलता है अ, सोनम? जैसे कि आप बोल रहे हैं कि हमारे पापा नहीं हैं, मम्मी हाउस वाइफ हैं, तो पैसा आता कहाँ से है? घर का परिवार कैसे चलता है?
कुछ नहीं, बस हमारे दादाजी हैं, उनका पेंशन उठता है यही दस बारह हज़ार मंथली, तो उसी से सारा कुछ मैनेज होता है।
अच्छा। अच्छा, मतलब कि सोनम मध्यम परिवार से बिलोंग करते हैं, बहुत रिच फैमिली से नहीं है ना?
जी।
अच्छा, आगे क्या करना है सोनम आपको?
अब आगे देखिए, अगर भगवान चाहे तो आगे बहुत कुछ कर सकते हैं, बट मेहनत बहुत ज़्यादा कर रहे हैं और करते रहेंगे।
हम्म। अच्छा, एक गाना आपका अभी रिसेंटली Viral हुआ था, ललका टी शर्टवा करके कुछ ने, वो वाला सुनाइए एक दो अंतरा।
जी। हम्म, कि अरे काहे नाही बुझही तू हमर फिलावा रे, अरे देई देलियौ छौड़ा तोरा अपन दिलावा रे, अरे चलो ही बुलेटवा से जबरदस्त लागो ही, आ लालका टी शर्टबा में मस्त लागो ही।
इसके आगे वाला अंतरा।
हम्म, कि अरे चलो ही जब रहिया छौड़ा गरदा उड़ावो ही, तू मारी के मीठी मुस्की हमर जियरा जुड़ावो ही, कि अरे करिले हमरा से प्यार बड़ी कस्त लागो ही, आ लालका टी शर्टबा में मस्त लागो ही।
उम्र आपका कितना हुआ है अभी? इतना अच्छा अच्छा गाना गा लेती हैं, मतलब कि इतना कम उम्र में Viral भी हो गई।
14।
14 साल उम्र हुआ है आपका, और 14 साल में आप क्या बोलते हैं कि यूट्यूब और फेसबुक पे धूम मचाई हुई हैं। अच्छा, हर किसी सफल व्यक्ति के पीछे किसी न किसी का हाथ होता है, सोनम के पीछे किसका हाथ है?
मम्मा का।
मम्मी का।
हम्म, जब तक वो, अ, बोले तो जब तक मम्मा का सपोर्ट, घर से सपोर्ट नहीं, नहीं होगा तब तक आ-, आप घर से बाहर भी नहीं निकल सकते हैं।
हाँ।
होता है ना, मतलब घर में अगर कोई बोल देगा कि यहाँ पे नहीं जाना है तो फिर, अ, उनके बिना बात माने आप कहीं पे जा नहीं सकते। बट मेरी मम्मी रोक टोक नहीं की, तुमको जो बस गलत काम मत करना, तुम बस जो कर रही हो सही करना, बस यही सिखाए। तो बस, अ, अपना काम कर रहे हैं।
अच्छा, मम्मी का सपोर्ट होता है आपके पीछे हमेशा, जहाँ भी जाती हैं, शायद मम्मी भी आई हैं अभी ना?
हाँ, मेरी मम्मी भी आई है अभी।
मम्मी भी आई हैं, शायद दीदी भी आई हैं।
हम्म।
तो आप जहाँ भी जाती हैं तो साथ में जाते हैं या फिर शूटिंग वूटिंग पे जाती हैं तो अकेले जाती हैं?
नहीं, शूटिंग पे तो हमारे, अ, मुकेश भैया ही काफ़ी है।
अच्छा, मुकेश भैया ढाल बन करके खड़े होते हैं नहीं?
जी।
और एक दो गाना सुनाइए सोनम।
हम्म, कि अरे संडे सवर मंदिरिया में तोर सदिया होतौ रे, आ बोध गया मंदिरावा में तोर सदिया होतौ रे, आ ओने बरतिया अइतौ एने हमर रथिया जइतौ रे।
हम्म। अच्छा, ये सब सैड सॉन्ग है।
हाँ, बस वही समझ लीजिए।
भक्ति गाना गाई हैं कि नहीं आज तक?
भक्ति गाना गाया है ना।
कौन सा है?
आ, शुरू में गाए थे, 2-3 सॉन्ग गाए थे, बट पता नहीं क्या हुआ उस चैनल का, मतलब सारा कुछ डिफ्यूज हो गया, मतलब वो चैनल ही नहीं रहा।
अच्छा, चैनल ही खत्म हो गया जिसपे भक्ति गाना गाए थे वो।
हाँ, बहुत सारा था उस पे तो वो ख़त्म हो गया।
अच्छा, अभी सर्च करके सबसे ऊपर है लभरवा है ड्राइवरवा, गाना गाइए बोला।
हम्म, कि अरे जी सन से वो करे परखंड हकै रे छोड़ा, जी सन से वो करे परखंड हकै रे छोड़ा, अला भरावा है डई बरावा हे घमंड हकै रे छोड़ा।
हाँ। ये सब गाना ट्रक और हाईवा और ट्रैक्टर पे बहुत ज़्यादा बजता होगा और जब आप अपना गाना सड़क पे सुनते हैं, कैसा फीलिंग होता है?
बहुत अच्छा लगता है। आ, जब भी कहीं बाहर निकलते हैं ना यहाँ से तो मतलब कहीं ना कहीं अपना गाना सुन ही लेते हैं।
कोई ना कोई गाना बज ही बजते रहता ही होगा, है ना?
हाँ।
अभी दु- आ, क्या बोलते हैं, लक्ष्मी पूजा में भी बजा होगा बहुत सारा गाना आपका।
हाँ बस आ, हम लोग अभी भी अगर आज रात को नहीं तो कल रात को भी मतलब सोते भी हैं ना यहाँ पे तो कहीं ना कहीं इधर रोज़ एक ना एक जगह पे शादी होता है इधर, मतलब शहर है तो जब ना तब ये ललका टी शर्टवा, बोध गया मंदिर हो, कोई भी गाना हो मेरा लगातार मतलब दो तीन गाना बजता है।
अच्छा, हाँ, हाँ, हाँ। अच्छा, टेकारी बगल में है, टेकारी के ऊपर आप गाना गाई हैं क्या?
हाँ शायद गाए थे।
हाँ शायद गाए थे, क्योंकि हम भी आ रहे थे तो सर्च करते आ रहे थे कि कौन कौन गाना गाई है सोनम, उसका एक दो लाइन याद हो तो।
कि अरे टिकवा लई हटे कारी से सैया नथुनिया बेला बाजार से, अ टिकवा लई हटे कारी से सैया नथुनिया बेला बाजार से, अ गया जिला से ले अइहा सैया सड़िया ब्लू कलर के।
इस पे रील्स बहुत बना था, गया वाले जो क्रिएटर्स हैं एकदम गर्दा उड़ा दिए थे ना।
जी।
अच्छा, एक गाना को बनने में सोनम, जैसे कि बहुत सारे प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता होगा, है ना? किन किन प्रक्रियाओं से गुजरना पड़ता है, कितना कष्ट होता है गाना को पब्लिक तक पहुंचाने में?
ये तो अ, पहले नंबर तो मतलब हम रात भर जागते हैं, तीन या दो या तीन बजे सुबह को मतलब सोना पड़ता है क्योंकि बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ता है, कंपोज़ करना पड़ता है, तो खुद से कंपोज़ करेंगे तो टाइम तो लगता है।
हम्म। हम्म।
तो वही मतलब सुबह भी हो जाता है और शूटिंग पर जाते हैं तो मतलब इतना टाइम नहीं मिलता है, मतलब फिर भी हमको ज़्यादा शूटिंग पर भी जाते हैं तो सबसे ज़्यादा हमको मतलब खा मतलब काम पे फोकस रहता है, तो इधर खाने पीने का भी ध्यान नहीं रहता कि खाएं पिए नहीं, बस मेरा शूटिंग कंप्लीट हो जाए उसके बाद हम जाएंगे, तो उसके बाद कुछ भी खाए चलेगा, लेकिन अभी पहले मेरा काम होना चाहिए।
स- मतलब कि फर्स्ट प्रायोरिटी पे आपका काम है, काम हो जाए उसके बाद परिवार, दोस्त, यार, मम्मी पापा, है ना?
जी। नहीं ऐसा नहीं है, मम्मी पापा को कभी नहीं भूलेंगे, बस ये मतलब कि खुद पे ध्यान, हाँ काम के वक्त काम बस।
अच्छा, काम के वक्त काम। अच्छा, अपने दर्शकों को क्या संदेश देना चाहेंगे जो आपको देखते हैं, जो आपको प्यार करते हैं?
बस यही कि ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए अपने सोनम यादव को और ऐसे ही प्यार आशीर्वाद देते रहें और क्या।
अच्छा, जो आपको सुनते हैं ना सोनम, वो आ, क्या बोलते हैं कि कहीं ना कहीं आपसे सीखते भी हैं, क्योंकि इतना अच्छा अच्छा गाना बजाए हैं आप, बजा है। अपने छोटे भाइयों को और बहनों को क्या कहना चाहेंगे जो आपको देख करके इस फील्ड में आना चाहते हैं?
बस यही कहेंगे कि अ, वैसे ही जैसे हम अपना फैमिली का सपोर्ट लेकर आए हैं वैसे ही अ, ऐसा तो बहुत जगह पे देखे हैं कि किसी का लड़की हो तो मम्मी-पापा उसके राज़ी नहीं होते कि बक काम ये सब गाना-वाना ये सब कुछ नहीं होता है, ये सब ख़राब काम है ये सब।
हम्म।
लेकिन सबको हम बताना चाहते हैं कि ये सब कुछ नहीं, अगर आप सही है तो अ, कुछ नहीं हो सकता है बस यही। तो मतलब क- यही करना चाहेंगे कि अगर आपके बच्चे या बहन-भाई कुछ भी हो अ, अगर ये लाइन में आना चाहे तो बस आने दें और और फिर उनके ऊपर छोड़ दें, बस मेहनत करते रहें और क्या।
मेहनत का मेहनत के अलावा सफलता नहीं हो सकता है।
जी।
अच्छा, बहुत सारे लोगों के मन में सवाल अभी चल रहा होगा वीडियो को देख करके, अभी आप बता रहे हैं कि चौदह साल मेरा उम्र है, पैसा वैसा कितना कमा लेती हैं?
अब ये सब नहीं, बस ये कहना चाहते हैं कि जो जो हम मतलब अ, मेरा ज़रूरत होता है वो पूरा हो जाता है। बस इतना ही काफ़ी है मेरे लिए।
ओ, मतलब कि जो ज़रूरत होता है पहले मम्मी पापा से मांगना पड़ता होगा, लेकिन आप खुद ही पूरा कर लेती हैं।
हाँ, ये तो है मतलब खुद से जो मतलब कुछ चाहते हैं वो मेरा पूरा हो जाता है।
जो चाहते हैं वो पूरा हो जाता है और आगे एक बड़ा कलाकार और सिंगर बनना चाहती हैं नहीं?
जी।
और स्वच्छ गाना गाइएगा क्योंकि भोजपुरी और मगही में बहुत अश्लीलता आ गया, आपको भी पता होगा।
हाँ, ये तो पता है इसलिए अ, आप सर्च करके आप बोले अभी कि हम देखते आ रहे हैं, वैसा कोई नहीं बस ये मिला होगा अ अ, लभरवा करके छोड़ा छोड़ा-छोड़ी तो हम लोग का मगही है, बस यही यही सब मिलेगा अ
हाँ, ये हम हाँ भाषा है, हाँ। और अंग्रेजी में बॉय गर्ल हो गया, हिंदी में लड़का लड़की हो गया और मगही में छौड़ा छौड़ी हो गया, है ना?
जी, तो यही बस मेरा यही है कोई अश्लील गाना आपको वैसा नहीं मिलेगा।
कोई अश्लील गाना नहीं मिलेगा। और ये बोलती हैं कि अश्लील गाना गाने का कोई चाहत भी नहीं है क्योंकि लोग हमको ऐसे ही पसंद कर रहे हैं। बाकी इस छोटे सी नन्ही सोनम यादव के लिए आप क्या सोचते हैं कमेंट बॉक्स में बताइएगा। हम ऐसे ही देश दुनिया की तमाम छोटी बड़ी खबरों से आपको रूबरू करवाते रहते हैं और आगे भी करवाते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे Nalanda dastak. धन्यवाद।